दोस्तों, अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूले, ताकि मेरा प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Indian Gardening चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको oyster mushroom के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपको हम बता दें कि मैंने इससे पहले oyster mushroom पर चार वीडियो बना रखे हैं, part one, part two, part three, part four करके। तो दोस्तों, आप यदि oyster mushroom शुरू से उगाना चाहते हैं तो आप पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर तक के वीडियो को ज़रूर देख लें, क्योंकि उनमें आपको कुछ ऐसे जानकारी मिल जाएंगी जो शायद यूट्यूब पे अन्य वीडियो में आपको नहीं मिलेंगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को ध्यान से देखें। इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं पांच सवालों का जवाब मैं देने वाला हूं जो मेरे व्यूअर्स के द्वारा उन चारों पार्ट के वीडियो में पूछे गए हैं। दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछे गए हैं कि सर्दियों के मौसम में यानी 10 डिग्री से कम के तापमान में हम oyster mushroom को उगा सकते हैं कि नहीं। तो दोस्तों, मैं सलाह दूंगा कि यदि आप पहली बार मशरूम उगा रहे हैं तो अभी आप सर्दियों के मौसम में ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि इसके कारण पर भी मैं कुछ प्रकाश डालना चाहता हूं। सर्दियों के मौसम में आप पाएंगे कि आपकी त्वचा तक सूख जाती है, यानी कि अभी आर्द्रता की बिल्कुल कमी हो जाती है, हवाओं में बिल्कुल नमी नहीं रह जाती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से यदि आप मशरूम हाउस का निर्माण अच्छी तरह से नहीं कर पाएंगे और छोटे से कमरे में आसानी से उगाने का प्रयास करेंगे तो आपके पैदावार पे फ़र्क पड़ेगा। मशरूम तो हो जाएगा परंतु उसके पैदावार पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, जितना होना चाहिए उतना नहीं होगा, क्योंकि अभी के मौसम में टेम्परेचर काफ़ी गिर जाता है। और यदि आप ह्यूमिडिटी बनाने के लिए उसमें पानी का स्प्रे वगैरह करके भी चाहेंगे कि ह्यूमिडिटी बनाए तो उसका तापमान और ज़्यादा गिरेगा। तो इस हिसाब से आपके फसल के पैदावार पे काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा। दोस्तों, दूसरा सवाल मैंने लिया है, मेरे कई व्यूअर्स ने पूछा था कि गेहूं या धान के भूसे के अलावे हम किसी और भूसे में oyster mushroom को उगा सकते हैं कि नहीं। दोस्तों, यदि आप गेहूं या धान के भूसे के तरह किसी और भी चीज़ के भूसे का आप निर्माण कर पाते हैं, यानी उतना ही मुलायम और उसी तरह का सॉफ्ट और उसी साइज में कटा हुआ, तो आप बिल्कुल उगा सकते हैं, क्योंकि भूसे से कोई खास ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। उस पर फ़र्क पड़ता है तो उसको आप अच्छी तरह से स्टरलाइज कर सकें और उसमें जो है मशरूम के कवक वो अच्छी तरह से ग्रोथ कर सके, फैल सके और तह के तह ऊपर ज़्यादा नहीं बैठे, क्योंकि ये जब इसका बैग हम तैयार करते हैं तो वो बिल्कुल बैठ नहीं जाता है, वो थोड़ा सा बीच में गैपिंग बना करके रखता है, जिससे उसके कवक जाल को फैलने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो इस प्रकार से इसमें बहुत अच्छा ग्रोथ होता है। तो यदि आप धान या गेहूं के भूसे के बदले कोई और भूसा ठीक इसी प्रकार का आप तैयार कर सकते हैं तो आप उसमें भी ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरा सवाल था कि फॉर्मलिन और बेवेस्टिन के बिना हम oyster mushroom को ग्रो कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे मेरे व्यूवर्स ने हमसे कमेंट करके पूछा था कि भारत के कई हिस्सों में मैं काफ़ी तलाश कर रहा हूं, वहां पे बेवेस्टिन या किसी को फॉर्मलिन नहीं मिल रहा था। तो दोस्तों, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बेवेस्टिन और फॉर्मलिन के साथ ही आप उगाएँ।
आप चाहें तो बिल्कुल ऑर्गेनिक भी oyster mushroom उगा सकते हैं, जिसमें फॉर्मलिन और बेवेस्टिन या किसी भी प्रकार के कोई भी केमिकल वाले दवाओं का इस्तेमाल नहीं होता हो, वैसे भी आप उगा सकते हैं। परंतु उसको स्टरलाइज करना यानी उपचारित करना भूसे को ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो उपचारित करने के और भी कई विकल्प हैं, जैसे कि आप पानी को खौला करके उसमें भूसे को डाल करके भी आप उसके कीटाणु से मुक्त उसे बना सकते हैं। साथ ही चूने पानी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार भी आप उसे स्टरलाइज करके और आप oyster mushroom को उगा सकते हैं। इसके ऊपर भी मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें बिना फॉर्मलिन और बिना बेवेस्टिन के ही oyster mushroom उगा के आपको दिखाऊंगा। चौथा सवाल है जिसमें पूछा गया था कि बीज कहाँ मिलेगी। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत के कई ऐसे हिस्से में छोटे छोटे स्थान पे इसके बीज तैयार किए जाते हैं जो जानकारी के अभाव में आप वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं। तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा आपको मदद करेगा गूगल मैप। दोस्तों आप गूगल मैप को खोलें और उसके सर्च बॉक्स में जाएं और वहाँ पे हिंदी, इंग्लिश या किसी भी लैंग्वेज में आप पूछें कि हमें oyster mushroom का बीज कहाँ मिलेगा, वहाँ से आपको वो डायरेक्शन बता देगा और आप वहाँ पहुँच करके वहाँ से बीज खरीद सकते हैं। क्योंकि आप जहाँ भी रहते हैं प्रत्येक शहर में इसके बीज तैयार किए जाते हैं और आप गूगल मैप के मदद से आप वहाँ तक आसानी से पहुँच सकते हैं। और इसके अलावा भी मैंने पिछले कई वीडियो में बहुत सारे एड्रेसेस दिए हैं और यदि फिर भी आपको दिक्कत होता है आप कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछें, अपने शहर का नाम दें और मैं सर्च करके बताऊंगा कि आपके शहर में किस स्थान पे oyster mushroom के बीज मिल रहे हैं। दोस्तों अब पांचवा और आखिरी सवाल जिसमें हमसे पूछा गया है कि सर इसे हम बेचेंगे कहाँ पे। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि oyster mushroom जो है, यदि आप उत्पादन इसका एक क्विंटल तक भी कर लेते हैं और यदि आपके आसपास के लोग जागरूक हैं, oyster mushroom के विषय में जानते हैं, तो वो आपके हाथों हाथ बिक जाएंगे। या आपको हो सकता है कि आपके लोकल मार्केट तक उसको पहुंचाना होगा और वहां पे आपको सेल करना होगा। और यदि आप इसे और बड़े पैमाने पे करना चाहते हैं तो भारत के कई हिस्सों में बहुत सारे ऐसे फॉर्म्स खुले हुए हैं जहां से आपको ट्रेनिंग भी दी जाती है, बाई बैक के थ्रू आपको बीज और उससे ज़रूरी के सभी सामग्री भी आपको उपलब्ध कराए जाते हैं। साथ ही आप इसे ड्राई करके, सन ड्राई करके और आप चाहें तो उन्हें भी बेच सकते हैं। या यदि आप पहुंच अपनी बना सकते हैं, कई मेडिकल कंपनियां भी दवा बनाने के लिए, प्रोटीन पाउडर वगैरह बनाने के लिए oyster mushroom को ड्राई रूप में आपसे खरीदती है, तो आप डायरेक्ट पहुंच बनाएंगे तो वहां से और अच्छी कीमत पे आप चाहें तो बेच सकते हैं। दोस्तों बेचने के लिए मैंने इस वीडियो इस वीडियो सीरीज का पार्ट फोर बनाया था, जिसमें सबसे ज़्यादा ये सवाल हम बेचेंगे कहाँ, ये कानपुर और उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों से हमसे पूछे गए थे। तो मैंने कानपुर के एक फॉर्म का इंटरव्यू लिया है जिनमें जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Part-4 ज़रूर देख लेंगे और उनमें बताया गया है और आपको एड्रेस और मोबाइल नंबर भी मिल जाएगा, जहां आप संपर्क करके आप अपने मशरूम को बेच भी सकते हैं, वहां से आप प्रशिक्षण भी पा सकते हैं और चाहें तो आप अच्छी क्वालिटी के बीज कुरियर के माध्यम से आप उनसे मंगा भी सकते हैं। दोस्तों यदि आप Button Mushroom की फार्मिंग करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको एंड स्क्रीन में दिख रहा होगा, यहाँ से आप क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं और अधिक कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमसे कमेंट कर निश्चित तौर पे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।